नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी? हम फिर से आ गए हैं कक्षा ग्यारहवीं के अध्याय पौधों की वृद्धि के बारे में बताया गया है। पौधों की वृद्धि क्या? जैसे हम देखते हैं कि अगर हम खेत में या किसी भी गार्डन में या आपके घर में छोटा सा अगर छोटा सा भी गार्डन होगा, उसमें हम एक बीज डाल देते हैं। वो बीज कैसे धीरे धीरे बढ़ता है और बीज से क्या निकलती हैं? बीज से पत्तियाँ, एक छोटा कोमल सा पौधा निकलता है जिसमें जड़ें, तने, पत्तियाँ और धीरे धीरे ये पौधा बढ़ता हुआ जाता है। यानी इसके आकार में भी वृद्धि हो रही है, इसके आयतन में, लंबाई में। हम देख रहे हैं कि कैसे एक छोटा सा बीज धीरे धीरे जिसपे पत्तियाँ, बीज, फल, शाखाएँ सब आ जाती हैं और वो धीरे धीरे बढ़ता जाता है। इसी प्रकार यानी ये जो पौधे जो वृद्धि हुआ, उसके आयतन में, आकार में जो बढ़ोतरी हो रही है, उसे ही हम वृद्धि कहते हैं। तो आज हम अध्याय पंद्रह, पादप वृद्धि और परिवर्धन के बारे में पढ़ेंगे। क्या है पादप वृद्धि? जैसा मैंने बताया है, वृद्धि किसी भी जीवित प्राणी के लिए वृद्धि एक उत्कृष्ट घटना है। यानी उत्कृष्ट घटना है, जैसे आप देखे हैं कैसे वो छोटा सा था और धीरे धीरे बढ़ जाता है। जैसे हम आप अपने को देखिए, कितने छोटे से आप बच्चे थे, धीरे धीरे आपके आकार में आप बड़े होते गए, धीरे धीरे आप कितने बड़े हो गए हैं। आप सबसे पहले नर्सरी में, फिर पहली, दूसरी, तीसरी बड़े क्लासों में गए ना, उसी प्रकार पौधे भी धीरे धीरे उनके आकार आयतन में जो बढ़ोतरी होती है वो वृद्धि है। वृद्धि की चलो हम कुछ परिभाषाएँ देख लेते हैं। जैसे पौधों में जीवद्रव्य के क्रियाशील होकर संपूर्ण शारीरिक क्रियाओं की सहायता में नए अंगों का निर्माण ही पौधे की वृद्धि कहलाता है। दूसरी परिभाषा, सजीवों के आकार तथा अनुत्क्रमणीय परिवर्तन को वृद्धि कहते हैं। तीसरा हम बोल सकते हैं सजीवों के आकार आयतन में स्थायी और अनुत्क्रमणीय परिवर्तन जिसके फलस्वरूप उनके भार में वृद्धि होती है, वही वृद्धि कहलाता है। पौधों में जो वृद्धि है एक खुला रूप है, अर्थात ये अनिश्चित है। कुछ कोशिकाएँ जो है लगातार विभाजित होती रहती हैं, लगातार विभाजित होकर क्या करती हैं, वो पौधों को आगे बढ़ने में मदद करती है, जिसको हम मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहते हैं या मेरिस्टेमेटिक विभोज्यतक ऊतक कहते हैं।
और वृद्ध, जो वृद्धि है जीवों के अंदर चल रहे समस्त उपापचयी, जो उपापचयी क्रियाएं हैं उनका एक योग होता है। यानी पौधों के अंदर क्या चल रहा है, पौधों के अंदर जितनी भी क्रियाएं हैं उनका जो योग है वो जो है हम उसको वृद्धि कह सकते हैं। पादप वृद्धि पादपों के उपापचयी क्रियाओं के फलस्वरूप आकार आयतन में हुई स्थायी तथा अप्रत्यावर्ती परिवर्तन, जिसमें शुष्क भार और जीव द्रव्य की मात्रा में बढ़ोतरी हो, उसे हम पादप वृद्धि कहते हैं। पादप वृद्धि को हम ऐसे भी जान सकते हैं कि इसमें प्राथमिक वृद्धि भी होती है, द्वितीयक वृद्धि। प्राथमिक वृद्धि जो जड़ों और तनों के सिरस्थ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है उसके लिए प्राथमिक वृद्धि यानी प्राथमिक वृद्धि उसके लिए जिम्मेदार होती है। और द्वितीयक वृद्धि यानी जो पौधों का तने के आकार में वृद्धि होती है, यानी उसके जो पार्श्व मेरिस्टेमेटिक यानी उसकी द्वितीयक वृद्धि उसके जो संवहनी और कार्क कैम्बियम जो बनते हैं वो कहलाती है द्वितीयक वृद्धि। उसके बाद हम देखते हैं, जैसा कि लेसन का नाम पादप वृद्धि और परिवर्धन है, तो परिवर्धन दो भागों से बना होता है, वृद्धि और विभेदन। एक वृक्ष जो है एक युग्मक से शुरू होता है, यानी एक छोटे से समझो एक बीजांड से शुरू हुआ है छोटे से, और वो धीरे धीरे कैसे एक बड़ा वृक्ष का रूप ले लेता है, उसमें फल आते हैं, फिर से बीज आता है और वो प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। पादप जो वृद्धि है प्रायः अपरिमित है, यानी ये जो वृद्धि है लगातार हमेशा चलती रहती है। और वृद्धि हमेशा, मैंने पहले भी बताया, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के कारण हमेशा जो वृद्धि है लगातार चलती रहती है। और कुछ ऐसे टिश्यू है स्थायी ऊतक, यानी जब लगातार वृद्धि, जैसे कि हम पौधे के एक जड़ को हम जैसे देखते हैं तो पौधा का जो जड़ का सबसे निचला वाला हिस्सा है उसमें मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, उसमें धीरे धीरे बहुत सारे उसमें लगातार वृद्धि होती जाती है। और जब वह बड़ा होते जाता है तो वहाँ पे वृद्धि, वो वृद्धि नहीं करता, ये जो है वृद्धि कर रहा है सबसे नीचे का पॉइंट जो है, और ऊपर जो है जो आकार को बढ़ा रहा है वो है उसका स्थायी ऊतक, स्थायी ऊतक बनते जाते हैं। उसके बाद टिश्यू को हम तीन भाग में दे सकते हैं, सीरस्थ विभोज्य ऊतक, अंतर्वेशी और पार्श्वी। सीरस्थ यानी जो उसके ऊपर के भाग को बढ़ाने का काम करता है वो है सीरस्थ। दूसरा है अंतर्वेशी, यानी अंतर्वेशी यानी जो उसके किनारे का भाग को बढ़ाता है उसको हम अंतर्वेशी कहते हैं। और तीसरा है पार्श्वी, पार्श्वी यानी लेटरल, उसका पोर्शन को जो उसकी वृद्धि करता है उसको हम लोग बोलते हैं पार्श्वी विभोज्योतक। पादप वृद्धि अधिकांशतः अपरिमित होती है, अर्थात पौधों में जीवन भर असीमित विकास की हमेशा विकास होते रहता है, लगातार विकास की क्षमता पाई जाती है। और ये किसके कारण होता है? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के कारण होता है। इसमें क्या है, लगातार विभाजन की क्षमता पाई जाती है। और जब ये विभाजन की क्षमता समाप्त हो जाती है ना, तो कोशिकाएं जो है शरीर की रचना यानी पौधे का स्थायी रचना बनाना स्टार्ट कर देता है। ये कुछ विशेष स्थान में पाए जाते हैं जिसके आधार पर इनको हम मुख्य भागों में हम विभाजित किए हैं, यानी ये जो टिश्यू है अलग-अलग जगह पर कार्य करते हैं, जो कोई आकार में वृद्धि करता है, कोई लंबाई में वृद्धि करता है। तो पहला जैसे हम देखते हैं शिरस्थ विभोज्योतक या एपिकल मेरिस्टम। ये जो है आवृत्ति बीजी या अनावृत्ति बीजी जो पौधे हैं उसके शीर्ष में या तने या जड़ के जो शीर्ष का जो भाग है, निचला जो भाग है, जैसे आप देख रहे हैं निचला जो भाग है, इनको अधिकतर यहाँ पे ये पाए जाते हैं। और ये जो है कोशिकाओं के विभाजन से नई कोशिकाओं का निर्माण करते जाते हैं। और जब कोशिकाओं का लगातार विभाजन होते रहता है, उसमें विवर्धन विभेदन के द्वारा जो है स्थायी ऊतक बन जाते हैं। अर्थात धीरे नीचे तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो है बार बार विभाजन करके जड़ को आकार में वृद्धि कर रही है, लेकिन जब वह धीरे धीरे वृद्धि करना बंद कर देते हैं तो वहां पर स्थायी ऊतक बनना स्टार्ट हो जाते हैं। दूसरा है अंतर्वेशी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू या अंतर्वेशी विभोज्योतक। घास, गन्ना और बांस ऐसे जो पौधे हैं, इनके जो पर जो गठान आप देख रहे हैं, इन गठान में जो नई शाखा, जो पत्तियां जो निकली हैं, ये सब इस टिश्यू के कारण होते हैं। इसके विभाजन के कारण इनमें जो है वृद्धि होती है। जितने भी ये जो घास है, गन्ना है, बांस है, इनकी जो पर्व संधि है, इनमें जो विभाजन होता है ना, अंतर्वेशी ऊतक के कारण होता है। तीसरा है पार्श्वी या लेटरल विभोज्योतक। ये जो है इस प्रकार की वृद्धि जो है बहुवर्षीय पौधों में होती है, जिनके कारण संवहन कैम्बियम, कार्क कैम्बियम, इनके विभाजन के द्वारा पौधों की जो मोटाई है, जैसा आप देख रहे हैं पौधों की मोटाई जो है बढ़ती जाती है और इसी को ही हम द्वितीयक वृद्धि भी कहते हैं। वृद्धि जो है मापने की योग्य है, वृद्धि माप योग्य है। आप अपनी किताब में देख सकते हैं, जैसे कि पहला हम देखें पादप वृद्धि प्रायः अधिकांशतः अपरिमित है, वैसे ही वृद्धि माप योग्य है। सामान्यतः पौधों की वृद्धि को हम रेखीय या लंबाई वृद्धि के द्वारा ही हम इसको नापा जा सकते हैं। इसके लिए हम चाप या आर्क या हम इसको बोलते हैं ऑक्सीनोमीटर, ऑक्सीनोमीटर के द्वारा हम इसको नाप सकते हैं। तो ऑक्सीनोमीटर जो है या आर्क वृद्धि मापी एक, जैसा आप चित्र में देख रहे हैं, एक यंत्र है जिसके द्वारा पौधे की हम ऊंचाई को हम नाप सकते हैं या उसको, उसकी चौड़ाई कितनी है हम देख सकते हैं। पौधे की ऊंचाई को हम ऑक्सीनोमीटर के द्वारा कैसे नापते हैं? ये एक उपकरण है जो कि एक ऊर्ध्व स्टैंड पर एक छोटी सी घिर्री से जुड़ी हुई है और ये जो घिर्री है सूचक से जुड़ा रहता है और सूचक स्केल पर चलता है। जैसा आप चित्र में देख रहे हैं कि एक स्वस्थ हम एक गमले में एक पौधा लेते हैं, एक स्वस्थ जो पौधा है एक गमले में हम लिए हैं और उसके ऊपर के भाग को हम जब इस घिर्री में ऊपरी भाग को बांध देते हैं और ये जो आर्क है उससे जब ये बढ़ते जाता है तो उससे वो वृद्धि को इस इस चाप प्लेट में ये चलता जाता है और जिससे कि कितनी वृद्धि हो रही है सूचक से हमको पता चलता है। इस प्रकार जो वृद्धि है माप योग्य है। कोशिका स्तर में वृद्धि मुख्यतः जीव द्रव्य मात्रा में वृद्धि का परिणाम है। जीव द्रव्य की वृद्धि को मापना, सीधे मापना कठिन है, इसलिए कुछ दूसरी मात्राओं में मापा जाता है जो कम या ज़्यादा इसी के अनुपात में होता है। वृद्धि के कुछ मापदंड हैं, जैसे ताप, ताज़ा जो भार है, ताज़ा भार वृद्धि, शुष्क भार, लंबाई, क्षेत्रफल, आयतन, कोशिकाओं की संख्या, इन मापदंड के आधार पर हम वृद्धि को देख सकते हैं। आपको आश्चर्य होगा कि एक मक्के के मूल शिखाग्र के विभोज्योतक के प्रति घंटा सत्रह हजार पाँच सौ या अधिक कोशिकाएं पैदा होती हैं, जबकि एक तरबूज की कोशिकाओं के आकार में वृद्धि तीन लाख पचास हजार गुना तक हो सकती है। वृद्धि की कोशिकाओं की संख्या की वृद्धि के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, या हम ये कह सकते हैं कि हमारा पहला उदाहरण वृद्धि की कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि के रूप में व्यक्त किया जा सकता है और दूसरा उदाहरण वृद्धि को कोशिका के आकार में बढ़ोतरी के रूप में किया जाता है। वृद्धि के तीन चरण हैं। वृद्धि के हम इन तीन चरणों को जानते हैं। पहला है विभोज्योतकीय, दूसरा है दीर्घीकरण और तीसरा है परिपक्वता। नाम से जैसा स्पष्ट है विभोज्योतकी, यानी इसमें क्या है लगातार। जैसे अगर आप देखे होंगे कि घर पर या मम्मी अगर घर पर चना भिगोती है तो चने पे एक वाइट कलर का, जैसा आप चित्र में देख रहे हैं, एक वाइट कलर का छोटा सा जड़ जैसा आ जाता है, जिसको हम लोग जड़ आ गया ऐसा बोलते हैं, छोटा सा। तो वो जो वाइट कलर का जो जड़ है ना, वहाँ पे है विभोज्योतकी ऊतक, यानी ये क्या करता है, मूल शिखाग्र तथा प्ररोह शिखाग्र दोनों में लगातार विभाजन होते रहता है और कोशिकाएं जो हैं जीव द्रव्य से बर, एकदम भरपूर होती हैं। कोशिकाएं जीव द्रव्य से भरपूर होती हैं। कोशिका भित्ति प्राथमिक, पतली, प्रचुर और जीव द्रव्य से फील होने के कारण उसके संयोजन से सेलुलाजिक हो जाती है। दूसरा है दीर्घीकरण, यानी ये जो विभोजोतक है उसके बाद ही जो पार्ट आ रहा है वो है दीर्घीकरण। नाम से स्पष्ट हो रहा है दीर्घीकरण, कोशिकाओं का बड़ा हुआ राजधानी भवन, कोशिका जो है बड़े हो जाते हैं, यानी जो दीर्घीकरण यानी विभोजोतक जहाँ पर बहुत ज़्यादा क्या हो रहा था, छोटी छोटी कोशिकाएं बढ़ रही थी, अब उसके बाद आ रहा है दीर्घीकरण, जो नई कोशिका भित्ति आदि बनाना शुरू कर देती है। फिर तीसरे नंबर पे आते हैं हम परिपक्वता। नाम से स्पष्ट है परिपक्वता, यानी जो कोशिकाएं हैं उनका आकार, राजधानी का आकार बड़ा हो जाता है, वो अपने चरम स्थिति पर आ जाती हैं, यानी वो जो कोशिका भित्ति यानी वहाँ पर जो है ऊतक परिपक्वता पर आ जाता है, यानी वह वहाँ पर स्थायी होना शुरू हो जाता है। उसके बाद हम देखते हैं वृद्धि दर। वृद्धि दर के बारे में हम आगे देखेंगे। तो बच्चों, हम आगे कैसे हम पादप वृद्धि को आगे के हमने चैप्टर में जाना है, वैसे ही आगे हम पादप वृद्धि को जानते हैं, जिसमें कि पादप वृद्धि दर, पादप वृद्धि दर क्या है, प्रति इकाई समय में वृद्धि की मात्रा को हम पादप वृद्धि दर कहते हैं। वृद्धि की दर को हम गणितीय ढंग से माप सकते हैं। वृद्धि दर को हम दो प्रकार से देखते हैं, पहला है अंकगणितीय वृद्धि, दूसरा है ज्यामितीय वृद्धि। अंकगणितीय वृद्धि यानी इस प्रकार की वृद्धि में समसूत्री विभाजन के पश्चात केवल एक पुत्री कोशिका जो है लगातार विभाजन करती है, एक ही पुत्री कोशिका जो है लगातार विभाजन करती है और जो दूसरी रहती है वो विभेदित या परिपक्व होती रहती है। आप जैसे चित्र में आप देखते जा रहे हैं कि दोनों नहीं विभेद विभाजन हो रहा है, दोनों का सिर्फ एक का ही विभाजन होते जाता है, इसलिए इसको हम अंक गणितीय वृद्धि कहते हैं। और ये अधिकतर हम लोग कहाँ देख सकते हैं, जड़ में देख सकते हैं। और जब इस वृद्धि काल को हम ग्राफ बनाते हैं तो ये बिल्कुल सीधा जाता है, जैसा देख रहे हैं आप, रेखीय रेखी हमको प्राप्त होता है इसका ग्राफ, किसका, अंक गणितीय वृद्धि का। यानी इसमें जो एक ही पुत्री कोशिका जो है बढ़ती विभाजन होती है और दूसरी जो है परिपक्व होती रहती है। दूसरा है ज्यामितीय वृद्धि। ज्यामितीय वृद्धि को हम ऐसे भी सिग्माइड या एस, पहले भी हम देखे हैं एस जो वृद्धि का चाप देखे थे उसमें एस प्रकार का एस आकृति ग्राफ बनता है या सिग्माइड बोलते हैं।
इसमें क्या होते हैं, दोनों संतति कोशिकाएं समसूत्री विभाजन का अनुसरण करती हैं, यानी दोनों ही लगातार विभाजित होती रहती है, निरंतर विभाजित होती रहती हैं। इसलिए यह जो ग्राफ है यह एस के शेप का है, इसीलिए हम इसको सिग्माइड चक्र भी बोल सकते हैं या सिग्माइड वक्र कह सकते हैं हम इसे। और ये जो है वृद्धि धीरे धीरे से, धीमे गति से होता है। और हम अंक गणितीय वृद्धि और ज्यामितीय वृद्धि को जब हम इसका गणितीय रूप में देखते हैं तो इस प्रकार हम इसको गणितीय रूप में लिख सकते हैं। उसके बाद किसी भी जीवित प्रणाली की, किसी भी जीवित प्रणाली की वृद्धि के बीच मात्रात्मक तुलना दो विधियों के द्वारा किया जा सकता है। पहला है संपूर्ण या परम वृद्धि दर। एक निश्चित समय, एक निश्चित समय में किसी अंग या समस्त वृद्धि मानकों जैसे माप, आयतन, भार में होने वाली दर को हम परम वृद्धि दर कहते हैं। दूसरा है सापेक्ष वृद्धि दर। दूसरा क्या है? सापेक्ष वृद्धि दर। एक निश्चित समय में किसी अंग के एक प्रति इकाई वृद्धि माप में होने वाली वृद्धि को सापेक्ष वृद्धि दर। उसके बाद पादप वृद्धि के लिए आवश्यक दशाएं, आप अपने चैप्टर में देखेंगे। उसके बाद टॉपिक है पादप वृद्धि के लिए आवश्यक दशाएं। तो आप जानते हैं कि पौधों के बढ़ने के लिए कौन-कौन सी आवश्यक चीजें हैं। जैसे हमको, हम जो मनुष्य हैं हमको खाना जरूरी है, है ना, पानी जरूरी है, उसी प्रकार पौधों को भी बढ़ने के लिए कुछ आवश्यक दशाएं क्या-क्या जरूरी है आप सभी जानते हैं, पढ़ चुके हैं। प्रकाश संश्लेषण में क्या-क्या जरूरी है, छोटी कक्षाओं से हम पढ़ते आ रहे हैं। पानी चाहिए पौधे को भी, ताप भी चाहिए, ऑक्सीजन भी चाहिए, गुरुत्व बल भी चाहिए, चाहिए कि नहीं? तो पौधों की वृद्धि के लिए जल, ऑक्सीजन, खनिज तत्व भी चाहिए, प्रकाश भी चाहिए। तो खनिज, प्रकाश, गुरुत्वाकर्षण, ये जो है पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक तत्व हैं, जो कि उनकी कोशिकाओं को क्या करता है, पानी, उनको पानी की भी जरूरत है, ऑक्सीजन की भी जरूरत है, जिसके जरिए प्रकाश की भी जरूरत है, जिसके जरिए ये जो पौधे हैं धीरे-धीरे आगे बढ़ते हैं, वृद्धि करते हैं। तो ये जो है प्रक-, अ, किसी भी पौधे की वृद्धि के लिए आवश्यक दशाएं हैं या आवश्यक चीजें हैं। उसके बाद हम आप अपने टॉपिक में देख रहे होंगे विभेदन, निर्विभेदन और पुनः विभेदन। नाम से स्पष्ट है, हम लोग पहले अध्याय में भी पढ़ चुके हैं। विभेदन क्या है? कोशिकाएं कुछ विशिष्ट कार्यों को संपन्न करने के लिए अपनी संरचना में कई प्रकार के बदलाव या चेंजेस करती हैं, दूसरी कोशिकाओं से वो अलग दिखाई देने लगती है। इसी घटना को हम विभेदन कहते हैं, यानी अलग दिखना, विभेदन। परिभाषा होगी इसकी, कोशिकाएं कुछ विशिष्ट कार्यों को संपन्न करने हेतु अपनी संरचना में कई प्रकार का बदलाव कर दूसरी कोशिकाओं से अलग दिखाई देती हैं, इसे ही विभेदन कहते हैं। दूसरा है निर्विभेदन। निर्विभेदन यानी जीवित विभेदित कोशिकाएं कुछ विशिष्ट परिस्थितियों में विभाजन की क्षमता पुनः प्राप्त कर लेती हैं, यानी जो कोशिकाएं हैं विभाजन की क्षमता पुनः प्राप्त कर लेती है, इस घटना को हम निर्विभेदन कहते हैं। और तीसरा है पुनः विभेदन। पुनः विभेदन यानी जो निर्विभेदन कोशिकाओं द्वारा बनी कोशिकाएं हैं वह पुनः जो विभाजन की क्षमता है, जो वो क्षमता को प्राप्त की थी उसको खो देती हैं, इसे ही हम पुनः विभेदन की घटना कहते हैं। यानी परिभाषा होगी इसकी, निर्विभेदित कोशिकाओं द्वारा बनी कोशिकाएं पुनः विभाजन क्षमता खो देती हैं जिससे वे विशिष्ट कार्यों को संपन्न कर सके, इसको हम बोलते हैं पुनः विभेदन। ठीक है, हम लोग जैसे बच्चे देख रहे थे परिवर्धन के बारे में, पादपों की वृद्धि कैसी होती है, तो उसके बाद हम देखते हैं कि परिवर्धन क्या है। परिवर्धन वह शब्द है जिसके अंतर्गत एक जीव के जीवन चक्र में आने वाले वे सभी बदलाव शामिल हैं जो उसके बीजांकुर से जरावस्था के बीच आते हैं। अर्थात परिवर्धन किसको बोलेंगे? जैसे कि हम लोग बड़े होते, छोटे बच्चा रहता है, छोटे बालक से बड़े किशोरावस्था तक कैसे जाते हैं और बुढ़ापे तक कैसे जाते हैं, ये जो पूरी घटना है ना, ये होती है परिवर्धन। तो ये है परिवर्धन पादपों का भी, कि जीवन चक्र में एक जीव कैसे उसका जीवन चक्र चला है, एक बचपन से पूरे बुढ़ापे तक, इसको हम बोलते हैं परिवर्धन। यानी परिवर्धन की परिभाषा क्या होगी कि परिवर्धन जिसके अंतर्गत एक जीव के जीवन चक्र में आने वाले वे सभी बदलाव, सभी बदलाव शामिल हैं जो बीजांकुर से जरावस्था के बीच आता है। ये पौधों के बारे में है, इसीलिए बीजांकुर कहा जा रहा है। और पादप कोशिका में होने वाले परिवर्धन को हम क्रमिक रूप से इस प्रकार देख सकते हैं कि कैसे एक बीज से कैसे वो पौधा बना, कैसे उसमें वृद्धि हुई और कैसे वो आगे बढ़कर उसके बुढ़ापे में यानी विलगन पत्तियों को गिरा देता है, इस अवस्था तक हम जाते हैं। इसको हम इस रेखा चित्र के द्वारा समझ सकते हैं। उसके बाद एक शब्द आता है प्लास्टिसिटी या हिंदी में सुघट्यता। जब परीक्षा में सुघट्यता आता है तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो प्लास्टिसिटी या सुघट्यता वही चीज है, किसे कहते हैं? पौधे पर्यावरण के प्रभाव के कारण या जीवन के विभिन्न चरणों में, विभिन्न चरणों में भिन्न पथों का अनुकरण करते हैं ताकि भिन्न तरह की संरचनाओं का गठन कर सकें। इसको, इस क्षमता को हम जो है ना प्लास्टिसिटी कहते हैं या सुघट्यता। यानी जैसे हम एग्जाम्पल से बताती हूँ, जैसे कि कपास, चित्र में आप देखो कपास, धनिया और लार्कस्पर में विभिन्न आकार की पत्तियां हैं। यानी ये क्या करते हैं, अपने आप को, जैसे पानी में रहने के लिए अलग टाइप का पत्ती रहेगा।
और जब वो ज़मीन में है तो वो उसकी पत्तियाँ अलग हो जाएँगी, है ना। जैसे बटर कप की जो पत्तियों का आकार है वायवीय भाग में अलग रहता है और पार्थिव भाग में उसका अलग रहता है। यानी पत्तियों का जो आकार है किशोरावस्था एवं परिपक्व अवस्था में भिन्न भिन्न हो जाता है। उसके बाद हम देखते हैं पादप वृद्धि नियामक। अपने चैप्टर में देखो, पादप वृद्धि नियामक नाम से स्पष्ट है कि पादपों की वृद्धि को जो नियंत्रित करते हैं, यानी पौधे की जो वृद्धि है उसको जो नियंत्रित करते हैं उसको हम पादप वृद्धि नियंत्रक या पादप वृद्धि नियामक कहते हैं, जिसको हम दो भाग में हम बांट सकते हैं। एक जो रहते हैं वो जो समूह है वो क्या करता है, पौधों की वृद्धि को बहुत आगे बढ़ाने में हेल्प करता है, और दूसरा जो समूह है वो थोड़ा संदमन यानी धीमा कर देता है, इसीलिए हम उसको संदमन कारक बोलेंगे। यानी कि ये रहेंगे पादप वृद्धि प्रेरक और ये रहेंगे पादप संदमक कहलाएँगे ये वाले। तो पादप वृद्धि कौन करेंगे? जो उनके बढ़ने में हेल्प करता है, यानी उसके कोशिका विभाजन में, उसके फलों के लगने में, बीज लगने में, पौधों को बढ़ने में जो हेल्प करते हैं। ऐसे कौन से हार्मोन है? ऐसे हार्मोन है ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन। ये जो है पौधों के बढ़ने में, उनकी कोशिका विभाजन में, बीजों के लगने में, फूलों के लगने में ये हेल्प करते हैं। तो ये जो हार्मोन कौन-कौन से हैं? जिब्रेलिन, ऑक्सिन और साइटोकाइनिन। और दूसरे जो संदमन करते हैं, जो कि पौधे के किसमें, जब वो आ, उसके जरावस्था में चला जाता है तो पत्तियां पीली होके गिर जाती है ना, विलगन हो जाना, यानी पत्तियां पीली होके गिर जाती है उसमें विलगन में। और उसके प्रसुप्ति अवस्था में, प्रसुप्ति किसको बोलते हैं? डॉर्मेंसी पीरियड। घर में आप देखते होंगे, घर में चना, मूंग घर पे रखती है ना मम्मी, तो जब वो डिब्बों में बंद है ना तो वो प्रसुप्ति अवस्था में है। लेकिन जब हम उसको पानी में, जब उसको पानी मिलता है, ऑक्सीजन मिलता है, ताप मिलता है, तो उससे क्या होते हैं, बीजांकुर निकल जाते हैं, तब वो प्रसुप्ति अवस्था में नहीं रहता है। तो प्रसुप्ति अवस्था में और विलगन में जो हेल्प करते हैं वो कौन से हार्मोन है? एब्सिसिक एसिड है और एथिलीन। ये जो दोनों हार्मोन हैं ये विलगन और उसके प्रसुप्ति अवस्था में उनको हेल्प करता है। उसके बाद जो पादप वृद्धि नियामक है उसकी खोज सबसे पहले किसने की थी? चार्ल्स डार्विन और उनके बेटे फ्रांसिस डार्विन। उन्होंने कनारी जो घास है उसके प्रांकुर चोल या कोलियोप्टाइल बोलते हैं, उसको देखे कि ये जो है ना एक पार्श्वी प्रदीपन के प्रति, अर्थात प्रकाश की तरफ अनुक्रिया करते हैं। प्रकाश की तरफ, ये जो चित्र में आप देखो कैसे प्रकाश की तरफ मुड़ जा रहा है, तो इसका जो नोक है ना, ये जो प्रांकुर चोल की नोक है, ये जो है प्रकाश की तरफ मुड़ जा रही थी। तो बहुत सारे प्रयोगों के बाद उन्होंने यह निष्कर्ष निकाला कि प्रांकुर चोल की जो नोक है संचारणी प्रवाह की जगह है, जो संपूर्ण प्रांकुर चोल को मुड़ने का कारण है। यानी उनका ये कहना था कि जो ऊपर का सबसे जो ऊपर का जो टिप है वहाँ पे ऐसा कुछ चीज है जिसके कारण वह प्रकाश की तरफ मुड़ रहा है। तो ये पादप वृद्धि नियामकों की खोज जो है चार्ल्स डार्विन और उनके बेटे ने उसकी खोज करना स्टार्ट हुआ था। उसके बाद हम पहला जो अपना हार्मोन है ऑक्सिन देखते हैं। ऑक्सिन, ऑक्सिन जो है, ऑक्सिन की खोज जो है एफ डब्ल्यू वेंट एक साइंटिस्ट थे, एफ डब्ल्यू वेंट, उन्होंने जई के अंकुर के प्रांकुर चोल से इसको खोजा था, किसको, ऑक्सिन को। और ऑक्सिन का क्या काम होता है, अधिकतर ये तने मूल के बढ़ते शिखर में पाए जाते हैं ना, सबसे ऊपर जो पौधा रहता है ना उसके सबसे ऊपर जो बढ़ते रहता है ना वहां पे क्या रहता है, ऑक्सिन जो हार्मोन रहता है वो रहता है जो पौधे को बढ़ने में हेल्प करता है। और ये अधिकतर अनानास के पुष्पन को भी बढ़ावा देती है। और तनों की कटिंग जब हम लगाते हैं या उसमें जड़ निकलने में सहायता करता है, कलम जब लगाते हैं तो कलम को बढ़ने में ऑक्सिन सहायता करते हैं। हम लोग देखे होंगे कि जब घर पे माली आता है तो जैसे हम कोई भी पौधा लगाते हैं, हेज लगाते हैं, किनारे किनारे गार्डन में लगाते हैं, तो उसके ऊपर का टिप को वो तोड़ देता है। क्यों तोड़ देता है? ताकि वो पौधा फैलेगा। अगर ऊपर के टिप में ऑक्सीजन रहेगा ना तो पौधे को ऊंचा बढ़ाते जाएगा, लेकिन हमको तो उसको बराबर करना है, इसीलिए ऊपर को तोड़ देते हैं। और एग्जाम्पल जैसे कि चाय का बागान रहता है, चाय घर पे हम पीते हैं ना, तो जो चाय का बागान रहता है ना, चाय का बागान जैसे आप देखो चित्र में, चाय के जो बागान है ना, तो जब तोड़ने वाले रहते हैं ना चाय के बागान में, अगर एकदम ऊंचा उसके ऊपर को तोड़ देते हैं, क्यों तोड़ देते हैं? ताकि वो ऐसा फैलेगा करके। अगर हम लोग उसको नहीं तोड़ेंगे तो वो एकदम ऊंचा जाएगा, तो चाय की पत्तियां तोड़ने में परेशानी होगी ना, तो ऊपर के उसको तोड़ते जाते हैं जिससे कि वो फैलते जाता है। चाय का बागान इसीलिए ऐसे ऊंचे नहीं रहते, ऐसे इस प्रकार रहते हैं ना, फैले हुए रहते हैं ये पौधे, क्योंकि ये फैलता जाता है। ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि सबसे ऊपर के टिप में ऑक्सीजन रहता है, जिसको तोड़ देते हैं तो किनारे की तरफ फैलता है वो पौधा, है ना। ऑक्सीजन जो है अनिषेक फलन को भी प्रेरित करता है, जैसे कि टमाटर में। और ये शाकनाशी यानी जो खरपतवार पौधों के साथ और भी जो दूसरे प्लांट निकल जाते हैं ना, दूसरे जो पौधे रहते हैं जो कि पौधों के पोषण को खा जाते हैं, चूस लेते हैं, उनको जो है उनके लिए ये जो है शाकनाशी के रूप में उपयोग किया जाता है। और ऑक्सीजन जो है जाइलम विभेदन को भी नियंत्रित करता है, कोशिका के विभाजन को भी ये बढ़ाता है ऑक्सीजन। तो बच्चों हम पादप हार्मोन के बारे में जो पढ़ रहे हैं उसमें जैसे हमने ऑक्सिन के बारे में देखा, ऑक्सिन भी एक हार्मोन है। तो ऑक्सिन को सबसे पहले मैं जैसे अभी पहले भी बता चुकी हूँ कि ऑक्सिन को डार्विन ने देखा कि ये जो पादप के शीर्ष हैं कैसे प्रकाश की तरफ मुड़ रहे हैं, उन्होंने देखा। लेकिन एफ डब्ल्यू वेंट ने हार्मोन की खोज की, कौन सी? ऑक्सिन, जो मैं बता रही हूँ। ऑक्सिन क्या करता है, जो पौधे के शीर्ष वाले भाग को हमेशा आगे बढ़ाता है, यानी बढ़ने में सहायता करता है। जैसे मैंने चाय के पत्तियों के उदाहरण दिया था कि चाय की पत्तियों को इसीलिए ऊपर ऊपर से, या बागवानी में हमारे जो माली होते हैं या हम भी घरों के पौधे के ऊपर तोड़ देते हैं ताकि वो पौधा जो है फैल जाता है, ताकि जो ऑक्सिन जो है ना पौधे को लंबा करते जाता है। जब हम उसको ऊपर तोड़ देते हैं उसके ऊपर के टिप के, तो वो फैलता जाता है। तो ऑक्सिन जो है टू टाइप्स के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक वे जो प्राकृतिक रूप से पेड़ के अंदर पाए जाते हैं या उस पौधे में पाए जाते हैं, कौन-कौन से हैं? जैसा I A A indole acetic acid, और दूसरा है I B A indole butyric acid. यह प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक रूप से पौधे में पाए जाते हैं जो कि पौधे को ऊंचाई में बढ़ने में सहायता करते हैं। और दूसरे हैं कृत्रिम, यानी जिसको मानव निर्मित है, मानव ने जिसको बनाया है, तो कौन से हैं? N A A naphthalene acetic acid, N A A naphthalene acetic acid. और दूसरा है two four D, two four D, उसका फुल फॉर्म क्या होगा? Two four difluorophenoxy acetic acid. इस प्रकार जो ऑक्सिन है दो प्रकार के, एक प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं पौधों में और दूसरे जो है मानव द्वारा निर्मित है। ऑक्सिन का जैसे हम देखें बागवानी में और कई चीज़ों में उपयोग में आते हैं ऑक्सिन के। हम मैंने कार्य आप लोगों को जैसे बताया है कि ऑक्सिन जो है पुष्पन को बढ़ाते हैं, जैसे अनानास में फलों पत्तियों को शुरुआती अवस्था में गिरने से बचाते हैं, यानी छोटे-छोटे जब फूल रहते हैं, पत्ती रहते हैं, उनको शुरुआती अवस्था में ही गिरने से जो बचाते हैं ना, उन वो कौन है? ऑक्सिन ही ये काम करते हैं। उसके बाद जो फल पत्ती हैं वो जो धीरे-धीरे कलम हम लगा देते हैं, जड़ लगा देते हैं, उसमें जो जड़ वगैरह आने का काम कलम लगाते हैं, उसमें रूटिंग का ये सब काम भी ऑक्सिन करते हैं। उसके बाद हम दूसरे हार्मोन को देखेंगे, जिब्रेलिन। कौन सा हार्मोन है? जिब्रेलिन। जिब्रेलिन जापान के जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने देखा कि जो पौधे हैं वो एकदम अचानक से लंबे हो जा रहे हैं, उसको उन्होंने बोला फुलिश सीडलिंग। क्या नाम दिया? फुलिश सीडलिंग, यानी पौधे जो हैं पतले और लंबे होते जा रहे थे, और जापानी भाषा में उन्होंने उसको बैकन डिजीज कहा। लेकिन ये ऐसे, ये वाली डिजीज कहाँ से आ रही है? जब उन्होंने पता किया तो पता चला कि एक कवक है, उस कवक के संक्रमण से, कवक है जिब्रेला फूजीकोराई, इसके संक्रमण के कारण, इस कवक के संक्रमण के कारण जो पौधे हैं पतले और लंबे होते जा रहे थे।
पेड़ों में जो प्राकृतिक रूप से लंबाई को बढ़ाते हैं, पेड़ों में जो प्राकृतिक रूप से उसकी लंबाई को बढ़ाते हैं ना, वो कौन करते हैं? एक हार्मोन जिसको बोलते हैं हम जिब्रेलिन। जिब्रेलिन जो है जिब्रेला कवक, मैं पहले बताई ना जिब्रेला, जिब्रेला कवक के कारण इसका नाम जिब्रेलिन साइंटिस्टों ने, जापान के जो वैज्ञानिक हैं उसको जिब्रेला नाम दिए, जिब्रेलिन नाम दिए। और ये अधिकतर शीर्ष पर मिलते हैं और जिब्रेलिन यानी ऑक्सिन जो है हमेशा शीर्ष पर मिलते हैं और जिब्रेलिन जो है शीर्ष यानी कि शीर्ष में न मिलके पर्व या पर्व के आधार पर मिलते हैं, जिसके कारण ये जो है उसको किनारे से, किनारे से मोटा करते हैं, उसको किनारे से बढ़ने में सहायता करते हैं। जिब्रेलिन जो है अम्ल के रूप में पाए जाते हैं, इसलिए इसको हम लोग जिब्रेलिक अम्ल भी कह सकते हैं, या जी ए, हम जब उसके छोटे शॉर्ट फॉर्म में देखते हैं तो जी ए भी कह सकते हैं। सौ से अधिक G A, G A one, G A two, G A three, G A hundred तक पाए जाते हैं, यानी जी ए सौ से अधिक प्रकार के जिब्रेलिन पाए जाते हैं। लेकिन जैसे हम लोग देखते हैं ना, किसी भी संस्था में किसी भी चीज़ का कोई हेड होता है, किसी भी स्कूल में जैसे अपना प्रधान अध्यापक है, प्रिंसिपल है, हेड है, उसी प्रकार किसी भी जगह के कोई हेड होते हैं, उसी प्रकार जिब्रेलिन में जी ए थ्री को हम कह सकते हैं कि जी ए थ्री जो है इनका हेड है, यानी हर जो भी जितनी भी सघन जो अध्ययन हो रहे हैं वो जी ए थ्री में सबसे अधिक हुए हैं, क्योंकि ये सबसे पहले पाया गया था, जी ए थ्री को सबसे पहले खोजा गया था। उसके बाद अक्ष की लंबाई को बढ़ाने की ये क्षमता रखते हैं। और आजकल आप लोग देखे होंगे तोरई, लौकी, तरबूज कितने बड़े, पहले छोटे रहते थे लेकिन अब इतने बड़े बड़े साइज में देखते होंगे कि बाजार में तोरई कितने बड़े हैं, लौकी, तरबूज, ये सब कितने बड़े बड़े साइज में मिलते हैं। ये किसके कारण है? जिब्रेलिन के कारण। जब जिब्रेलिन का छिड़काव किया जाता है ना तो इनकी जो लंबाई है, मोटाई है जो है बढ़ जाती है। गन्ने के खेतों में उसके तने की लंबाई के लिए उसका छिड़काव किया जाता है तो गन्ने जो है लंबे होते हैं, जिससे 20 टन प्रति एकड़ की उपज को बढ़ाया जा सकता है। और जो भी शंकु वृक्ष है ना, उसकी परिपक्वता के लिए भी इनका छिड़काव किया जाता है। और जो चुकंदर है, पत्ता गोभी है, यानी रोजिटी कुल के जो है, रोजिटी स्वभाव के जो हैं, रोजिटी स्वभाव किसको बोलेंगे? रोज गुलाब का पौधा आप देखें, गुलाब का फूल कैसा रहता है, एक के बाद एक कैसे लगे होते हैं। और पत्ता गोभी आप देखे होंगे, पत्ता गोभी कैसा रहता है, एक परत निकाले दूसरा तीसरा, एक के ऊपर एक परत रहता है ना, यानी रोजिटी स्वभाव के हैं। तो जो भी रोजिटी स्वभाव के हैं ना, इनकी परिपक्वता, इनका छिड़काव करते हैं तो ये बढ़ते हैं। तो एक हम देखते हैं वोल्टिंग प्रभाव, ये इंपॉर्टेंट है। वोल्टिंग प्रभाव किसको बोलते हैं? जो बौने पौधे हैं, बौने पौधे जो हैं, जो रोजिटी स्वभाव के हैं, जब इनमें छिड़काव किया जाता है जिब्रेलिन का, तो उनकी वृद्धि जो होती है उसको हम वोल्टिंग प्रभाव कहते हैं। ये जिब्रेलिन के बारे में वैसा ही एक दूसरा और हार्मोन हम देखते हैं, साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, नारियल का पानी, नारियल का पानी भी साइटोकाइनिन की तरह ही कार्य करता है, अर्थात कोशिका का विभाजन, कोशिका का विभाजन इसमें हम देखते हैं। साइटोकाइनिन को एफ स्कूग और मिलर नामक वैज्ञानिकों ने इस रसायन की खोज की थी जो कि कोशिका विभाजन को बढ़ाता है। इसको सबसे पहले एक मछली थी हेरिंग फिश, उसके शुक्राणु में इस रसायन को प्राप्त किया गया था जिसको काइनेटिन नाम दिया गया था, जो कोशिका विभाजन को बढ़ा रहे थे। उसी प्रकार जैसे कि हम देखें कि मछली में, उसी प्रकार पौधों में भी एक रसायन पाया जाता है जिसको हम जियाटिन कहते हैं। पौधे में पाया जाता है तो उसको हम जियाटिन कहते हैं। तो इस प्रकार रसायनों का एक जो समूह है, इस समूह को हम साइटोकाइनिन कहते हैं। और ये कार्य जो है नारियल का पानी भी करता है, अर्थात इसका क्या कार्य है? कोशिका का विभाजन करना। कक्षस्थ कलिकाओं की वृद्धि को भी साइटोकाइनिन प्रेरित करता है। इसी प्रकार अब हम दूसरा एक हार्मोन देखेंगे, एथिलीन। एथिलीन आप बिल्कुल जानते होंगे क्योंकि ओनली वन हार्मोन है जो कि गैसीय अवस्था में पाया जाता है। एथिलीन जो है गैसीय अवस्था में पाया जाता है। और एथिलीन को आप देखे होंगे फलों को पकाने के लिए, जैसे आप चित्र में देख रहे हैं केले, केले कैसे कच्चे रहते हैं लेकिन जल्दी उनको पका लिया जाता है। आम, आम को पका लिया जाता है, यानी फलों को पकाने के लिए एथिलीन का प्रयोग किया जाता है। और ये जो एथिलीन है विलगन को और जरावस्था को बढ़ाता है। विलगन यानी हम देखे थे पत्तियों का झड़ जाना, जरावस्था यानी जल्दी उसमें पीले हो जाते हैं, बुढ़ापा आ जाता है। तो ये जो है एथिलीन का ये काम रहता है कि वो विलगन को, जरावस्था को बढ़ाते हैं। अर्थात ये बिल्कुल किसके विपरीत काम करता है? जिब्रेलिन की। जिब्रेलिन अगर बीजों के अंकुरण को बढ़ाता था तो ये क्या करता है? बीजों के अंकुरण को ये आ, कम करता है, ने बंद ही कर देता है। कौन ऐसा करता है? एथिलीन। एथिलीन जो है फलों को पकाने में सहायता करते हैं और श्वसन वृद्धि की गति की इस बढ़त को हम क्लाइमेटिक श्वसन कहते हैं। यानी फल जब पकते हैं, फल जब पकने के लिए वो ज़्यादा अपना ताकत लगाता है, वृद्धि करता है, तो जो श्वसन की वृद्धि होती है, इस जो बढ़ता है, इसको हम क्लाइमेटिक श्वसन कहते हैं। उसी प्रकार है हम देखते हैं एब्सिसिक एसिड। एब्सिसिक एसिड भी एक दूसरा हार्मोन है और ये क्या करता है, समय से पहले ही पौधों के फूल पत्तों को गिराने का कार्य करता है और ये इसको हम वृद्धि संदमन हार्मोन भी कह सकते हैं। यानी ये क्या करता है, पौधों के वृद्धि को, सभी चीज़ों को संदमित यानी कि धीरे कर देता है। कौन? ये वृद्धि संदमन हार्मोन कहलाता है और एब्सिसिक एसिड। और इसको ना तीन वैज्ञानिकों ने अलग-अलग ढूंढा कि मैंने एक हार्मोन ढूंढा है जो कि कोई भी पौधे की गति को कम कर देता है। इस प्रकार तीन अलग-अलग वैज्ञानिकों ने ढूंढा। लास्ट में जब रिजल्ट निकला तो हमको पता चला कि ये एब्सिसिक एसिड ही है जो, जो कि बीजों के अंकुरण, पौधे की वृद्धि को आ, कम कर रहा है। तो लास्ट में वैज्ञानिकों ने रिजल्ट निकाला कि ये एक ऐसा हार्मोन है जो कि पौधों की वृद्धि को रोकता है, इसको एब्सिसिक अम्ल कहा गया और बीजों के अंकुरण और रंध्रों को ये बंद कर देता है। तो रंध्रों को जब कभी-कभी क्या होता है, इसको हम तनाव हार्मोन भी कह सकते हैं, यानी जो एब्सिसिक एसिड है इसको हम तनाव हार्मोन भी कहते हैं, इसलिए कि बहुत खराब वातावरण है, जैसे बाहर वातावरण खराब है तो पौधे अपने आप को बचाने के लिए क्या करते हैं, अपने रंध्रों को बंद कर लेते हैं, यानी तनाव के समय में थोड़ी सहायता भी करता है, इसलिए हम इसको तनाव हार्मोन भी कहते हैं एब्सिसिक एसिड को। आगे हम देखते हैं बच्चों, हार्मोन्स को तो हमने देख लिया कि किस प्रकार अलग-अलग प्रकार के हार्मोन होते हैं जो कि पौधों के बढ़ने में, लंबाई में, उसकी चौड़ाई में, बीजों के अंकुरण में, जड़ों के निकलने में, उसके पर्व संधि, पर्व जो संधि है, पर्व के आधार है, उनके मोटे होने में, उनकी लंबाई बढ़ने में हेल्प करते हैं अलग-अलग प्रकार के हार्मोन, फूलों के लगने में, पत्तियों के विलगन में, उनकी जरावस्था में। उसी प्रकार पौधों के लिए ज़रूरी हमने देखा था कि ताप भी है और हमको उसके अनुसार ताप भी चाहिए और प्रकाश की भी व्यवस्था होनी चाहिए, यानी उचित प्रकाश और उचित ताप की भी जरूरत पौधों को पड़ती है। तो हम एक आपके बुक में देख रहे होंगे दीप्तकालिता, नाम से स्पष्ट है दीप्तकालिता यानी किसी भी पौधे के बढ़ने के लिए, बीजों के अंकुरण के लिए, यानी उनके जीवन के लिए हमेशा प्रकाश की आवश्यकता पड़ती है। तो कितने प्रकाश की आवश्यकता पड़ती है, दीप्तकालिता यानी किस पौधे को कितने प्रकाश की आवश्यकता है, उस अवधि को हम कई रूपों में या तीन प्रकार में हम देख सकते हैं दीप्तकालिता को। यानी प्रकाश की अवधि जो उसके पुष्पन के लिए जरूरी है उसको हम दीप्तकालिता बोलते हैं। तो पहला जो है दीर्घ प्रदीप्ति काल, नाम से स्पष्ट है दीर्घ प्रदीप्ति काल, इसका मतलब क्या है, दीर्घ यानी ज्यादा, ज्यादा रोशनी की जरूरत है, यानी इस पौधे को पुष्पन के लिए ज्यादा प्रकाश की आवश्यकता है और रात जो है इसको कम चाहिए। तो इसलिए हम इसको क्या बोल सकते हैं, हम इसको शॉर्ट नाइट प्लांट भी बोल सकते हैं, यानी कम इसको क्या चाहिए, रात का समय क्या है कम चाहिए। और इसको हम लॉन्ग डे प्लांट कह सकते हैं, एलडीपी, लॉन्ग डे प्लांट यानी लंबे रात की जरूरत है।
जैसे आप एकदम क्लियर हैं, क्या बोली मैं पहला? दीर्घ प्रदीप्ति काल, यानी लंबी रोशनी चाहिए और रात इसको कम चाहिए इनको, इसलिए इसको दीर्घ प्रदीप्ति काल बोलते हैं। दूसरा है, हम देखते हैं अल्प प्रदीप्ति काल। अल्प, अब नाम से स्पष्ट है, दूसरा अल्प प्रदीप्ति काल, यानी इसको अब कम रोशनी की जरूरत है, यानी रात लंबी चाहिए और प्रकाश क्या है उसको कम चाहिए, तो इसको हम बोल सकते हैं शॉर्ट डे प्लांट, यानी डे की रो, रोशनी जो है हमको कम चाहिए, इसीलिए इसको हम बोल सकते हैं शॉर्ट डे प्लांट, और इसको हम बोल सकते हैं लॉन्ग नाइट प्लांट, यानी इस ये जो है लॉन्ग नाइट, रात जो है लंबा रहेगा और दिन जो है छोटा रहेगा। और तीसरा है तटस्थ प्रदीप्ति काल। तटस्थ प्रदीप्ति काल यानी इसको न रात चाहिए लंबी न दिन चाहिए, यानी रात और प्रकाश और रात के किसी भी अवधि से इस इनको कोई भी फर्क नहीं पड़ता, ये अपना पुष्पन का कार्य करते रहते हैं, यानी ये तटस्थ हैं, इसलिए इनको तटस्थ प्रदीप्ति काल कहते हैं या डे न्यूट्रल प्लांट कहते हैं। उसके बाद हम देखते हैं आपके चैप्टर में है बसंतीकरण। कुछ पौधे रहते हैं जो कि बहुत उनको कम तापमान चाहिए पुष्पन के लिए, कम तापमान में है ये जो पौधे हैं पुष्पन कर पाते हैं, तो कम तापमान में ही जो पुष्पन करते हैं इस प्रक्रिया को हम वसंतीकरण भी कहते हैं। और एक परिकल्पना है कि एक हार्मोन है फ्लोरेजिन जो कि पुष्पन के लिए जरूरी होता है या जिम्मेदार है, उसको बोलते हैं फ्लोरेजिन, जो कि पुष्पन के लिए आवश्यक है। एक ये परिकल्पना बनी हुई है। उसके बाद हम सबसे आखिरी आप देखते हैं डॉर्मेंसी या बीज प्रसुप्ति। पहले भी मैंने बताया है बीज प्रसुप्ति नाम से स्पष्ट है, बीज जो है प्रसुप्ति अवस्था में चला जाता है, यानी कि बीज रहता है लेकिन वो उगता नहीं है, उसमें अभी कोई भी जड़ नहीं आ रहा है, कुछ भी वो आगे नहीं बढ़ रहा है, कुछ उचित परिस्थितियां भी मिल रही हैं फिर भी वो पौधा जो है आगे नहीं बढ़ पाता है, यानी वो प्रसुप्ति अवस्था में वो बीज रहता है, इस उसको हम बीज प्रसुप्ति बोलते हैं, उसका वो डॉर्मेंसी पीरियड रहता है। इस प्रकार आप देखते हैं कि आपका अध्याय पंद्रह जिसमें पौधों की वृद्धि किस प्रकार होती है, उसका परिवर्धन किस प्रकार होता है, यानी पौधों की वृद्धि के लिए क्या-क्या आवश्यक है, सभी चीज़ें आपने इस लेसन में देखा कि आंतरिक रूप से और बाह्य रूप से पौधों में कौन-कौन से पदार्थ, कौन-कौन से हार्मोन, रसायन पाए जाते हैं और उनकी वृद्धि के लिए बाह्य किन चीज़ों की आवश्यकता है, ये आपने इस अध्याय में देखा।